You a super duper happy birthday. Jai Yesu Father, happy birthday.
सबों को धन्यवाद आप लोग मेरे लिए प्रार्थना किए।
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear Father. Happy birthday to you, dear Father. May good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday to you, dear Father. Happy birthday to you, dear Father. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, dear Father. Happy long life to you, dear Father.
सब मान के जय यीशु।
जय यीशु खुश रहो।
ख्रिस्त विश्वासी प्रिय भाइयों और बहनों, आज जन्मदिन के शुभ अवसर पर मैं आप लोगों को मेरे मन में जो सोच विचार है उसको मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। आज के दिन में मेरे मन में दो शब्द आते हैं, एक है धन्यवाद देना और दूसरा है आशीर्वाद पाना।
इस धरती में जन्म लेने से हम कहेंगे ईश्वर से एक दान पाते हैं। ईश्वर का ही अनुग्रह है कि हम इस धरती में जन्म लेते हैं और इसीलिए सबसे पहले मैं ईश्वर को धन्यवाद देता हूँ मेरे जन्म होने के कारण, कारण कि ईश्वर की इच्छा से ही हम इस धरती में आते हैं। और दूसरा में मैं कहूँगा मेरे माता पिता और उसी के साथ में कहेंगे मेरे शिक्षक लोग, जो लोग हमें मुझे शिक्षा दिया है। माता पिता इसीलिए कि उनको धन्यवाद देता हूँ, कारण कि उनके प्यार, उनके देखभाल से मैं छोटे से बढ़ सका। यदि मैं बचपन को देखूँगा, चाहे हमारे घर का परिस्थिति को मैं देखूँगा, तो मैं बढ़ सका, आगे बढ़ सका, इसलिए कि मेरे माता पिता मुझे प्यार दिए, देखभाल किए, मेरे को सुरक्षा दिए। इसलिए मैं माता पिताओं को मैं धन्यवाद देता हूँ। जब भी अभी मेरे माता पिता नहीं हैं, मैं याद करता हूँ मेरे परिवार में हम जब छोटे थे तो उस समय हमारे माँ और बाप उस समय कुछ ऐसे कुड़ुख भाषा में भी बातचीत करते थे। और मेरे पिता, जैसे मैं सुना था, वो सिर्फ दो क्लास तक पढ़े थे। और मेरे पिता को निकनेम में मैं सुना था, उसको धारो बोलते थे, धारो पौलुस। धारो पौलुस इसलिए कि मैं सुना एक बार वो मेहमान गए थे इधर कुआरमुंडा परिस खुखड़ू बाहर, तो मेरे अंकल मैंने बड़ा पिता के साथ में, मेरे बड़ा के साथ में, तो वो लोग को ऐसे कुछ हंसी मजाक में कहा गया, पकड़ो धरो उनको, ऐसा कुछ वो लोग बातचीत कर रहे थे। तो उसी से उसको धारो पौलुस नाम मिल गया और वो उसी नाम में शुरू में जाने जाते थे, ऐसा मैं सुना था। मेरे पिता नहीं पढ़े थे ज़्यादा, फिर भी वे कर्मठ थे और ऐसा मेरा जीवन में हुआ कि मैं उनके साथ में बहुत नज़दीक से रहने नहीं सका। इसलिए कह रहा हूँ कि जब हम लाइन कॉलोनी में थे, वहाँ से सिक्सटी के बाद में हमारे परिवार कुचिंडा तरफ ज़मीन लिए मेरे बड़े पिता के साथ में और उधर रह गए और उधर ही रहते थे। मेरे दूसरे रिश्तेदारों के साथ में। और ऐसा हुआ कि मैं मैट्रिक पास करने के बाद में जब मैं सेमिनरी ज्वाइन किया, वो उधर ही थे और खेती बाड़ी का काम करते करते उनका तबीयत उतना अच्छा नहीं था। और जब मैं सेंट अल्बर्ट्स कॉलेज रांची गया तो उनका मरण हुआ और मैं उनका मरण के लिए भी, दफन विधि के लिए भी मैं उपस्थित नहीं था। बाद में हमको खबर मिला और मैं उसको ग्रहण किया ईश्वर का इच्छा कहते हुए। तो मेरे पिताजी के बारे बोलने के बाद में मैं मेरे माता के बारे एक दो शब्द बोलना चाहता हूँ। मेरे माता अनपढ़ थे, नहीं पढ़े थे, आ, लेकिन वे अपना काम करते थे, कहें कहूँगा परिवार में, चाहे ऐसे स्वस्थ में स्वस्थ बन रहकर पारिवारिक काम में वो आगे बढ़ते थे और वो करते थे। हम लोग परिवार में चार भाई और दो बहन थे सब मिलाकर। और अभी हम लोग इसमें से मैं बचा हूँ और हमारी बहन एक हैं जो मिशनरीज ऑफ चैरिटी सिस्टर्स में एक मेंबर हैं। और माँ हम लोगों को बाप का अभाव से, चाहे बाप नहीं रहने से सब कुछ करते थे यही गांव में, लाइन कॉलोनी गांव में। तो ये माता पिता का थोड़ा अनुभव है, वो लोग का प्यार, उनका देखभाल और वो कैसे हम लोगों को पढ़ाए, मेरे साथ में मेरे भाइयों को, बहनों को ऐसा वे शिक्षा दिए। इसलिए आज के इस दिन में माता पिता को मैं याद करता हूँ, वे हम लोगों के लिए कितना ही नहीं किए हैं, कितना दुख कष्ट त्याग तपस्या करते हुए हम लोगों को शिक्षा दिए, बढ़ाए पढ़ाए और आदमी बनाए। उसके साथ में शिक्षक लोग कहूँगा, सब शिक्षक लोग का भी याद नहीं करूँगा, फिर भी हाई स्कूल लेवल में जब मैं आया, मैं याद करता हूँ उनके शिक्षा देने का तरीका, चाहे उनका वरदान। उसके बाद में कहूँगा, मैट्रिक के बाद में मैं एक पुरोहित बनने के लिए इच्छा प्रकट किया, तो हम उस समय में हमको संबलपुर जाने के लिए कहा गया, जहाँ ज्योति भान शुरू हो रहा था 1968 में। और मेरे साथ आठ दूसरे लड़के लोग थे, हम लोग हमीरपुर से थे और गायबीरा से थे। और उनके साथ में मैं दो साल का कॉलेज स्टडीज़ उस समय में किया। ज्योति भवन में रह के हम लोग भाड़ा घर में रहते थे और जीएम कॉलेज में पढ़ने जाते थे।
उसके बाद में हमारा पढ़ाई आगे बढ़ते गया। मैं फिलोसॉफी रांची में ही किया, थियोलॉजी भी रांची में ही किया। फिलोसॉफी के बाद में हमको फिर आगे पढ़ने का मौका दिया गया था, लेकिन मैं प्लस टू लेवल तक साइंस किया था, तो साइंस पढ़ने में दिक्कत हुआ, इसलिए मैं मेरा सब्जेक्ट चेंज किया और आर्ट्स में ही मैं ग्रेजुएशन किया संबलपुर यूनिवर्सिटी से। तो ये रहा हमारा फॉर्मेशन का बात। और मेरा अभिषेक हुआ 21 अप्रैल 1979 में। बिशप चिनात मेरे को केसनामल परिस में अभिषेक किए। इसके बाद में मैं पुरोहितई का काम, चाहे पुरोहितई का सेवा काम मैं शुरू किया। चार साल करने के बाद में हमको पढ़ने का मौका मिला। शुरू में मैं पहला साल में मैं सिकाजोर में था, उसके बाद मैं झुनमुर में तीन साल था, दो साल स्कूल में और एक साल परिस में। पढ़ाई करने का मौका जो मिला वो रोम में, और उस समय तक बिशप अल्फोंस आ गए थे, दो भाग हो गए थे डायसिस संबलपुर, तो बिशप अल्फोंस बिलुंग का गाइडेंस में कहेंगे मैं पढ़ने के लिए रोम गया और चार साल वहाँ पढ़ाई किया। ये मेरे लिए एक ठो टर्निंग पॉइंट था हमारे फॉर्मेशन में कहूँगा, कारण कि रोम में रहते समय मैं एक यूनिवर्सल कलीसिया का अनुभव किया और मेरा मन दिल खुल गया कहूँगा एक हिसाब से, कारण कि वहाँ रहते समय पढ़ाई तो पढ़ाई किया, पढ़ाई थोड़ा कठिन था, कारण कि स्क्रिप्चर पढ़ाई के लिए हम लोग को भाषा सीखना पड़ा, ग्रीक और हिब्रू और इटालियन और दूसरे दूसरे भाषा। खैर पढ़ाई तो हम लोग के, लेकिन छुट्टी के समय में मैं इधर उधर जाने का हमको मौका मिला, यूरोपियन कंट्रीज़ और एक बार अमेरिका भी। तो मेरे साथ में मेरे लिए ये अच्छा मौका था कि कारण कि जो मिशनरीज लोग यहाँ इंडिया में थे वो लोग लौट गए थे और उनके साथ में हमारा संपर्क था। जैसे हॉलैंड के फादर जॉन वेगड एस वी डी, उनके पास मैं दो बार गया था हॉलैंड में। एक स्थान है दोयरने बोल के, वहाँ जो लोग ओल्ड एज वाले हैं मिशनरीज लोग, उनको रखा जाता है और उन्हीं के साथ में मैं भी वहाँ था और अगल बगल जगह देश मैं घूमने सका। यहाँ तो यहाँ ऐसा हुआ कि वो ही हमको स्टाइल लिए थे जहाँ एस समाज का शुरू हुआ। और उसके बाद में वो सेंट अगस्टीन बोन ये सब हमको दिखाए। उसके बाद में एक फादर थे, फादर माइकल स्लिप का, जो यहाँ मित्रापुर में आखिरी समय में थे, उनके साथ भी मुलाकात हुआ जर्मनी के म्यूनिक शहर में, और वो भी हमको थोड़ा बहुत मदद किए। और उसके साथ में रह के भी मैं कुछ सीखा। और एक बार हमको इंग्लैंड जाने का भी मौका मिला। मैं एक सप्ताह के लिए इंग्लैंड गया, कारण कि वहाँ उस समय में फादर जॉन सेबलिन एसपीडी, जो एक समय में हमीरपुर में हेडमास्टर थे, उनके पास मैं गया और वो मेरे हमको इधर उधर घुमाए। इंग्लैंड का जो लंदन शहर है उसका हमको दिखाए और उनके साथ में रहना भी बहुत ही अच्छा अनुभव था। और एक बार हमको अमेरिका जो न्यूयॉर्क शहर है उसका नज़दीक में एक आइलैंड है, लॉन्ग आइलैंड कहते हैं, वहाँ भी हमको जाने का मिल मौका मिला। तो इसी हमारा अनुभव बहुत ही कहेंगे फादर लोग से, मिशनरी लोग से मिल मिल के बहुत ही इनरिचिंग था और मैं उनसे इनकरेजमेंट भी पाया और पढ़े ख़त्म करके मैं आया और मैं ज़्यादातर सेमिनारी में हमको पढ़ाने के लिए मौका मिला। ख्रिस्त ज्योति महाविद्यालय, उसमें मैं रेजिडेंट हिसाब से दस साल था, लेकिन उसके अलावा मैं विजिटिंग हिसाब से जाके ब्रदर लोगों को मैं स्क्रिप्चर, बाइबल और ऐसे मैं पढ़ा रहा था। उसके अलावा तीन साल मैं गोपालपुर वन सी में भी ए, मैं वहाँ दर्शन शास्त्र का सेमिनारी है पढ़ने के लिए, तो वहाँ भी तीन साल मैं था। इसे एक बहुत ही कहेंगे अनुभव था। तो इस अनुभव से मैं बहुत खुश हुआ और अभी भी पुरोहित हिसाब से भी मैं वर्ड ऑफ गॉड को प्रचार करने के लिए छोटे-छोटे पुस्तक लिखता हूँ और लोगों को प्रभु का वचन सुनाने के लिए कोशिश करता हूँ। तो ये रहा मेरा कहेंगे जो डायसिस का अधिकारी लोग हैं वो लोग मेरे को सहायता दिए और इसलिए मैं उनके लिए आभारी हूँ, उनको धन्यवाद देता हूँ। तो दूसरा शब्द है आशीर्वाद पाना। इस समय यदि हमको पूछा जाए आप क्यों आशीर्वाद पाना चाहते हैं, तो मैं कहूँगा सबसे पहले आशीर्वाद पाना इसलिए चाहता हूँ ईश्वर से कि मैं एक हेल्दी पर्सन, एक हेल्दी पर्सन रह के मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ। बहुत लोग हमको कमेंट किया, कहा कि आप तो हेल्दी हैं और अभी तक अच्छा ही हैं, फिर भी मैं एक स्वस्थवान चाहे हेल्दी पर्सन रह के मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ। इसलिए कारण कि हेल्थ is वेल्थ कहते हैं। इसलिए ये ज़रूरत है कि हम अच्छे स्वास्थ्य में आगे बढ़ सकें। तो ये भी मेरा सोच है कि मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ हमें आशीर्वाद मिले कि मैं अच्छे हेल्थ से में रहकर दूसरों के लिए मैं सेवा काम जितना दूर तक, जितना समय तक, जितना साल तक कर सकूँ मैं करूँगा। दूसरी बात है इसलिए कि मैं एक विश्वासी पुरोहित बनने के लिए, बने रहने के लिए, फेथफुल टू my priesthood. हम लोग प्रभु का वचन में सुनते हैं, मेल्कीसेदेक एक पुरोहित था ही सदा के लिए, he was a priest for ever, ऐसा हम लोग वचन सुनते हैं। तो एक बार मैं कमिट किया हूँ अपना जीवन को कलीसिया के लिए यीशु क्रिस्त के नाम से, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं आखिरी तक मेरा जीवन में प्रार्थना का जीवन हो, चाहे सेवाकई का जीवन हो, मैं विश्वास रहना चाहता हूँ। इसलिए मैं आज के इस दिन में आशीर्वाद का जो सोच है, यही सोच को भी मैं रखता हूँ। ख्रिस्त में प्रिय भाइयों और बहनों, आज मैं मेरा जन्मदिन मना रहा हूँ तेरह अगस्त, और तेरह अगस्त मेरे लिए एक मेमोरेबल डे रहता है हर साल। और इन साल भी मैं याद कर रहा हूँ मेरा जन्मदिन के अवसर में और मेरे परिशनस लोग के साथ में कि जो परिचित हैं, चाहे मेरे संग साथी लोग के साथ मैं मना रहा हूँ। और इस अवसर में मैं ईश्वर को और मेरे मृत माता पिताओं को, चाहे मेरे रिश्तेदारों को, मेरे शिक्षक लोगों को मैं धन्यवाद देता हूँ। और उसी के साथ में मेरे पुरोहित भाइयों को भी, मेरे अधिकारियों को भी मैं धन्यवाद देता हूँ। और साथ में मैं ईश्वर से दुआ करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ कि हमें अच्छे स्वास्थ्य दे और हमें आशीर्वाद दे कि मैं ईश्वर का आशीर्वाद से अपने पुरोहित जीवन में मैं कहूँगा ईमानदारी रहकर, फेथफुल रहकर आगे बढ़ सकूँ। आप लोगों को इस सोच विचार सुनने के लिए मैं धन्यवाद देता हूँ।